बीते काफी समय से भारत और Canada के रिश्ते खराब चल रहे हैं। अब इस तनाव के बीच Amit Shah की एंट्री से मामला और बिगड़ सकता है। दरअसल खबर है कि प्रधानमंत्री Justin Trudeau की सरकार ने भारतीय गृह मंत्री Amit Shah पर हिंसा कराने के आरोप लगाए हैं। हालांकि इसके लिए कोई सबूत नहीं दिए गए। फिलहाल इसे लेकर भारत की तरफ से आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई है। इससे पहले Canada ने भारतीय उच्चायुक्त संजय कुमार वर्मा को एक मामले की जांच में पर्सन ऑफ इंटरेस्ट बताया था। भारत ने Canada के आरोपों का खंडन किया था। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक मंगलवार को Canada सरकार ने आरोप लगाए हैं कि Canada में सिख अलगाववादियों को निशाना बनाने में शाह का हाथ है। रिपोर्ट के मुताबिक सबसे पहले वॉशिंगटन पोस्ट अखबार ने बताया था कि Canada के अधिकारियों के आरोप है कि सिख अलगाववादियों के खिलाफ हिंसा में शाह शामिल है। समाचार एजेंसी के मुताबिक Canada के उप विदेश मंत्री डेविड मॉरिसन ने संसदीय पैनल को बताया कि उन्होंने पोस्ट को जानकारी दी थी कि साजिशों के पीछे शाह का हाथ था। मॉरिसन ने कमेटी से कहा, पत्रकारों ने मुझसे पूछा कि क्या वो यानी शाह ही वही व्यक्ति है, तो मैंने पुष्टि की थी कि हाँ, ये वही शख्स है। खास बात यह है कि इस बार भी उन्होंने कोई जानकारी या सबूत साझा नहीं किए। डेविड मॉरिसन Canada के उन प्रमुख अधिकारियों में हैं जो संसदीय पैनल के सदस्यों के सामने गवाही के लिए पेश हुए। समिति के सांसदों ने दो सप्ताह पहले royal Canadian mounted police के इस आरोप के बारे में सवाल पूछे कि भारत सरकार के एजेंट Canada में व्यापक अपराधों में शामिल थे। बीते साल Canada के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने भी खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के तार भारत सरकार से जोड़ने की कोशिश की थी। हालांकि तब भी उन्होंने इससे जुड़े कोई सबूत पेश नहीं किए थे। कुछ दिनों पहले ही उन्होंने स्वीकार किया था कि आरोप लगाते समय उनके पास सिर्फ खुफिया जानकारी थी, लेकिन कोई पुख्ता सबूत नहीं थे। संजय वर्मा को पर्सन ऑफ इंटरेस्ट बनाए जाने के बाद भारत ने Canada के खिलाफ एक्शन लिया और छह राजनयिकों को बाहर का रास्ता दिखा दिया था। साथ ही Canada से अपने छह राजनयिकों को भी वापस बुला लिया था। अब एक बार फिर इन दोनों देशों के बीच तल्खियां देखी जा रही हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.